So good morning to all the electrical second year branch students. आप लोगों का स्वागत है आज की हमारी ऑनलाइन क्लास में। तो स्टूडेंट्स, मैंने के मैप के पार्ट वन और पार्ट टू के फॉर्म में दो लेक्चर अपलोड किए थे। उम्मीद है कि आपने उन लेक्चर को देखा होगा, समझा होगा और आज के लेक्चर में मैं उनको रिवाइज कराऊंगा, फिर हम आगे फर्दर बढ़ेंगे। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में स्टूडेंट्स के मैप एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और अगर आपने उसके क्वेश्चन को सही से अटेम्प्ट किया या फिर आपने उसके रूल्स को फॉलो किया तो आप बहुत इजीली उसको कैच अप कर पाएंगे और बहुत इजीली मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने के मैप को समझा था कि के मैप भी एक मतलब तरीका है या एक मेथड है हमारे किसी भी बुलियन एक्सप्रेशन को रिड्यूस करने के लिए। अब बुलियन एक्सप्रेशन को रिड्यूस क्यों किया जाता है? ताकि मिनिमम से मिनिमम हार्डवेयर, या जब भी मतलब हम बात कर रहे हैं कुछ भी सेटअप हो रहा है तो वहाँ पर हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट मिनिमम से मिनिमम हो और हमारा इनपुट आउटपुट रिलेशन या फिर जो हमारे इनपुट आउटपुट रिक्वायरमेंट्स है वो भी फुलफिल हो जाए या पूरी हो जाए। और बुलियन एक्सप्रेशन को रिड्यूस करने का एक तरीका तो हमारा बुलियन अलजेब्रा है, दूसरा ट्रूथ टेबल से भी हम कर सकते हैं। ट्रूथ टेबल से तो हम सिर्फ हमारी मिन टर्म या मैक्स टर्म को हम फॉलो अप करते हैं, लेकिन हमें फाइनली जो सम ऑफ प्रोडक्ट या प्रोडक्ट ऑफ सम, जो कि मैं मिन टर्म और मैक्स टर्म बता रहा हूँ, उसी के फॉर्म में एक्सप्रेशन आता है और फिर हमें बाद में वापस से हमें बुलियन अलजेब्रा को ही लगाना होता है। के मैप में क्या होता है स्टूडेंट्स, हमारे पर्टिकुलर एक बॉक्स होता है जिसको हम सेल बोलते हैं और एंटायरली उस बॉक्स में छोटे-छोटे मतलब बॉक्सेस जो होते हैं वो जो सेल होते हैं उनकी सहायता से ग्रुपिंग करके, ग्रुपिंग के रूल्स को फॉलो करके हम इजीली रिड्यूस कर लेते हैं। बस हमें ये ध्यान रखना होता है कि हम रो वाइज चल रहे हैं तो हमें ग्रुपिंग रो वाइज करनी है, अगर हम कॉलम वाइज कर रहे हैं तो हमें कॉलम वाइज करना है। ये नहीं है कि हमने ग्रुपिंग को एक में रो में कर दिया और बाकी हमें नंबर ऑफ वन दिखे तो हमने उसको कॉलम में कर दिया। इस तरीके से स्टूडेंट्स आप लोगों को प्रॉब्लम होगी और क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड गलत होगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई। तो फिर के मैप क्या होता है? K map similar to truth table, यानी ट्रूथ टेबल के जैसा ही होता है, instead of being organise input output. यानी हम ट्रूथ टेबल में तो इनपुट आउटपुट, जैसे फॉर एग्जांपल एफ ब्रैकेट में लिख देते ए बी सी, तो ए बी सी तो हमारा इनपुट होता था और एफ हमारा आउटपुट होता था। तो हम उसमें क्या करते थे कि कॉलम और रोज में हम डिवाइड कर देते। लेकिन के मैप क्या होता है, हमारे एरे, एरे होता है हमारे कलेक्शन, मतलब एरे मतलब बहुत सारे ग्रुप होते हैं, उन ग्रुप का कलेक्शन होता है सेल के फॉर्म में, और हर एक एक सेल इंडिविजुअली बन करके एक के मैप बनाते हैं, यानी एक बड़े बॉक्स के अंदर छोटे छोटे स्मॉल बॉक्स जिनको हम सेल कहते हैं, जैसे कि अभी मैं बता रहा था। इन विच ईच सेल, मतलब हर एक सेल रिप्रेजेंट करता है, क्या रिप्रेजेंट करता है, बाइनरी वैल्यू, जो कि हमारे इनपुट में है। अब इनपुट वेरिएबल हमारा आ, उसके अंदर बाइनरी वैल्यू कुछ भी हो सकती है, जैसे जीरो या वन, दो ही हो सकती है, दो में से कुछ भी पॉसिबल है। फिर अगला पॉइंट है Cells are arranged in a way so that simplification of a given expression is simply a matter of properly grouping the cells. यानी ये जो सेल हैं, ये सेल कुछ इस तरीके से अरेंज होते हैं कि हमारा सिंप्लीफाई सीधा एक बार में स्ट्रेट फॉर्मेट में हो जाए, यानी हमें उसके बाद में ज़रूरत नहीं पड़े। रूल ये था कि ग्रुपिंग हो सके जितना जितना मैक्सिमम हो। ये नहीं है कि मतलब हम अनग्रुप्ड वन को भी उठा रहे हैं, वो मैं आगे क्लियर कर दूंगा। और के मैप का जो एक्सप्रेशन है वो दो वेरिएबल, तीन वेरिएबल, आपके ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स चार वेरिएबल का होगा। चार वेरिएबल का भी क्वेश्चन मतलब हाईएस्ट लेवल का होगा। दो या तीन वेरिएबल को आप फोकस करेंगे, अगर प्रैक्टिस करेंगे तो फोर वेरिएबल का बहुत इजीली से कवर अप हो जाएगा। फिर स्टूडेंट टू वेरिएबल के मैप को आप जैसे देख सकते हैं, ये आपका एक के मैप है और इसके अंदर अब जो कि दो दो इनपुट हैं, टू वेरिएबल यानी टू इनपुट। अब टू की पावर टू कितना होता है, फोर, यानी चार सेल होंगे इसमें, एक दो तीन चार। ये आपका रो वाइज है और ये सेम कॉलम वाइज है। मैंने दोनों लेक्चर में सजेस्ट किया था कि रो वाइज ही चीज़ों को आप फॉलो करें, कॉलम वाइज करेंगे तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि मैं सारे स्टैंडर्ड्स रो वाइज ही फॉलो करूंगा। अब ये था कि एक ये मतलब एक आपकी हॉरिजॉन डायगोनल लाइन थी जिसमें हमने एक्स वन और एक्स टू दो वेरिएबल माने, ए बी कुछ भी फॉर्म आ सकता है, वेरिएबल तो कुछ भी अल्फाबेट से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं जैसा कि कि एक्स वन में मतलब दो पॉसिबल हैं उसकी वैल्यू जीरो या वन, तो हमने जीरो और वन को यहाँ लिख दिया। ऐसी एक्स टू में दो वैल्यू हैं, जीरो या वन, हमने उसको यहाँ पर फॉर्म कर दिया। अब हम देखेंगे जीरो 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 जीरो, जैसे कि हमने ट्रूथ टेबल में जाना था वो मेन टर्म की वैल्यू थी एम जीरो, ऐसे जीरो वन एम वन। हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो यहाँ पर, मैंने नंबर सिस्टम बहुत अच्छे से कोशिश करी है समझाने की, उन वीडियो लेक्चर्स को ज़रूर से ज़रूर देखें, नहीं तो स्टूडेंट्स आपके लिए ये पॉसिबल नहीं होगा। मैं आपको सीधे सीधे बता रहा हूँ इस के मैप को सॉल्व करना, ठीक है। ये M zero, M one, M two, M three कैसे आ रहा है, सिंपली आपका नंबर सिस्टम है वन जीरो, और वन जीरो यानी क्या हुआ, टू की power one into one plus ये तो जीरो ही रहा, तो ये टू आया इसलिए एम टू है। ऐसी वन वन है, टू की power one into one plus two की पावर जीरो इंटू वन, तो वन टू प्लस वन कितना आया, थ्री, तो एम थ्री आया, ठीक है। अब मैं पहला पॉइंट है इसका, ordering of variables is important for function of x one and x two, यानी x one is a row, यानी एक्स वन हमने बताया है कि ये तो रो का है और एक्स टू हमने बताया है कि कॉलम का है रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। अब अगला पॉइंट जो मैं एक्सप्लेन कर रहा था, सेल जीरो, यानी ये वाला cell zero represent x one dash x two dash. क्यों? क्योंकि हम मिन टर्म, अभी हम मिन टर्म की बात कर रहे हैं, मैक्स टर्म का आपको जस्ट इसका अपोजिट करना है। मिन टर्म में हम हमारा जो जीरो होता है तो वेरिएबल हमेशा कॉम्प्लीमेंट फॉर्म में लिखा जाता है, और जो अगर वन है तो उसको हम वेरिएबल को अनकॉम्प्लीमेंट, यानी जो सिंपल वेरिएबल है हम उसको उस वेरिएबल से ही रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर अब क्योंकि दोनों जीरो जीरो है, यानी जीरो और जीरो, तो ये जो हमारा सेल होगा किसको रिप्रेजेंट करेगा, x one dash into x two dash, x one dash into x two dash, ठीक है। सिमिलरली जो सेल वन है x one dash इंटू में x two, x one dash into में एक्स टू, ठीक है। इस तरीके से स्टूडेंट हर एक मिन टर्म को प्रेजेंट किया जाता है। मैं दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो के कॉम्प्लीमेंट के फॉर्म में लिखा जाएगा वेरिएबल के, और वन है तो वेरिएबल नॉर्मली जो भी वेरिएबल का नेम है A B C D X Y जो भी है उस फॉर्म में लिखा जाएगा। मैक्स टर्म में जस्ट अपोजिट होता है, ठीक है। और अगला पॉइंट है इससे रिलेटेड जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोई भी दो एडजेसेंट सेल है किसी भी मैप में वो सिर्फ एक वेरिएबल से मतलब डिफर होंगे, यानी जैसे x one dash x two है तो अगला होगा आपका x one dash x two, यानी एक्स टू से एक्स टू डैश गया और उसके बाद में हो सकता है x one x two dash, यानी ये आपको बस एक पॉइंट एक रिमेंबर करने का है, यानी एक कॉम्प्लीमेंट के बाद में दूसरा अनकॉम्प्लीमेंट आपको मिलेगा। एग्जाम्पल मैंने दे रखा है x one dash x two dash. अगला देखिए एक्स वन डैश तो कॉमन है, देखिए यहाँ पर भी एक्स वन डैश था और यहाँ पर भी एक्स वन डैश है, यहाँ पर एक्स टू डैश से एक्स टू गया, ठीक है। अब आप इसमें देखिए यहाँ पर एक्स वन डैश है ये चले गया और यहाँ पर एक्स टू रहा, ठीक है। तो इस तरीके से स्टूडेंट आप इन चीज़ों को समझेंगे तो ही आपका क्लियर होगा। इन दोनों को कंपेयर करेंगे, इनको इससे कंपेयर किया, इसको इससे कंपेयर किया, जो इसकी एडजेसेंट, एडजेसेंट मतलब बगल वाली सेल, ठीक है। अब टू वेरिएबल मैप में मैंने आपको बताया था ग्रुपिंग का, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ग्रुपिंग का आपको लेक्चर टू हो सकता है आज की क्लास में मैं वो ग्रुपिंग वाला आ, ना यूज़ करूँ, उसको हो सकता है मैं अगले लेक्चर में देखूं, तब तक आपके बहुत सारे लेक्चर्स तैयार हो जाएंगे। ग्रुपिंग का ये स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था कि हमें टू की पावर में ग्रुपिंग करनी है, यानी हो सकता है हमें दो का वन मिल जाए, चार के वन मिल जाए या आठ के वन मिल जाए, इससे ज़्यादा का आपका क्वेश्चन रहेगा भी नहीं और हमें करना भी नहीं है, मतलब होगा भी नहीं सॉल्व, ठीक है। लेकिन उस ग्रुपिंग के कुछ रूल होते हैं, क्या कि ऐसे नहीं आपने दो दो के दो दो के ग्रुप है ना मतलब बना दिए, समझ रहे मेरी बात को। उन दो दो के दो दो के ग्रुप में आप ये देखेंगे कि इस तरीके से बनाने कि हमारे मिनिमम से मिनिमम क्या कहते हैं सारे मतलब ग्रुप बने और मैक्सिमम से मैक्सिमम हमारे वन कवर हो जाए, ठीक है। ऐसा तो मतलब मान के चलो यहाँ दो तीन सेल और होते तो एक वन का ये बना दिया, एक वन का ये बना दिया, दूसरे वन का बना दिया, नहीं। अगर हमें चार का मिल रहा है तो हम चारों को पहले लेंगे, आठ का मिल रहा है आठों को लेंगे, फिर ये वन अगर किसी और की सहायता में ग्रुप बना रहा है तो दोबारा इस मतलब हमको ले लेंगे। एक होती है implement implicants, prime implicants, assistant prime implicants, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, फिर भी मैं आपके नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, ठीक है। अब हम इस ग्रुप को देखेंगे तो अब दरअसल हमारे वन कहाँ कहाँ पर है, एम जीरो पे, एम वन पे और एम टू पे। ये वही लिखा हुआ है M zero plus M one plus M two, sum of product, sum of product का है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि आ, लगता है कनेक्शन में एक मिस्टेक आ गई है, एक मिनट रुकिएगा।
Please hold a second. I think students को अब मेरी आवाज़ आ रही होगी। आ, बीच में नेटवर्क चले गया था। एक बार चैट में स्टूडेंट यस नो लिख दें आवाज़। ठीक है, मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। ओके ओके ओके, नेटवर्क के इशू था इसलिए। तो हम स्टूडेंट्स यहाँ पर थे, यहाँ पर मतलब मैं बता रहा था कि हमें ग्रुपिंग वंस की ऐसे करनी है कि मिनिमम से ग्रुप हो और मैक्सिमम वन हो। ऐसे नहीं है कि बहुत सारे वंस पड़े हैं तो आपने छोटे छोटे के ग्रुप बना दिए, जैसे मतलब चार अगर नंबर ऑफ वन आ रहे हैं तो चार का ग्रुप बन रहा है तो आप ऐसे सोचे कि दो वन तो हमने एक साथ ले लिए, दो वन हमने एक साथ ले लिए। नहीं, हमारी कोशिश होगी कि हम चार नंबर ऑफ वंस को कवर करें। ठीक है, तो इस तरीके से चल रहे थे। तो हमने देखा था यहाँ पर एम जीरो, एम वन और एम टू, यहाँ पर वन वन है, तो जहाँ पर वन वन है ये sum of product, sum of मतलब product X one dash X two dash plus X one dash X two plus X one X two dash. ये कैसे आया देखिए, मैंने बताया था जीरो तो हम हमेशा कॉम्प्लीमेंट में लिखते हैं, तो ये एक्स वन डैश और ये एक्स टू डैश, ये क्या होगा एक्स वन डैश और ये एक्स टू, और ये क्या होगा X one plus X two dash, ये वही का वही लिखा हुआ है। अब स्टूडेंट्स बुलियन एल्जेब्रा से तो हम क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं कुछ टर्म्स और बुलियन एल्जेब्रा के जो लॉज होते हैं उनको फॉलो करते हैं। के मैप में हम सिंपली क्या करते हैं, हमने ये ग्रुप लिया और जो मतलब जिसमें ट्रांजिशन हो रहा है, जैसे इसमें ट्रांजिशन हो रहा है तो इसको हम मतलब है ना छोड़ देंगे, तो ये सिर्फ इस वाले को कंसीडर करेंगे एक्स टू डैश, और इसमें इसका एक्स टू का ट्रांजिशन हो रहा है तो सिर्फ हम एक्स वन डैश लेंगे, यानी X two dash plus X one dash. यानी यहाँ पर हमें दो स्टेप लगे थे। के मैप में अगर हमने ग्रुपिंग प्रॉपर की तो हमें सिंगल स्टेप में हमारा आंसर निकल के आ जाएगा, बस हमें ग्रुपिंग का ध्यान रखना है।
सर स्लाइड शुरू नहीं हो रही है।
अब इसी तरीके से ये आपका थ्री वेरिएबल है, हम यहाँ पर जैसे ए बी लिया इस तरफ और सी लिया इस तरफ। हम ऐसा भी कर सकते हैं, ए ले सकते हैं, बी सी भी ले सकते हैं, ए सी भी ले सकते हैं, बी ले सकते हैं, वो डिपेंड करेगा। बट मैं जो कन्वेंशन चल रहे हैं मैं सजेस्ट करूंगा उसी को ही फॉलो अप करें, ठीक है। ये सारे बार हैं, ये मतलब नोट डाउन करने में ये शायद कुछ सॉफ्टवेयर का इशू है जो मतलब ये मतलब वैल्यू हो गई है, मतलब ये जो वेरिएबल है ये जैसे जीरो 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 है तो A bar B bar C bar, zero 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 one है तो A bar B bar C. Simply जो मैं कह रहा हूँ कि अगर जीरो है तो वेरिएबल के बार या डैश से रिप्रेजेंट होगा और सिंपल सिंग वन है तो उसी वेरिएबल से लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद में हम थ्री वेरिएबल का देखते हैं। जैसे हमने देखा जैसे ये वन वन है तो ये क्या होगा, M zero, M two, M seven और एम फाइव, ठीक है। यहाँ यहाँ पर हमारा वन वन है तो हमारा क्या होगा, ये A bar B bar C bar, ये होगा हमारा A bar B C, A bar B C bar, ठीक है। ये होगा हमारा A B C, A B C और ये होगा हमारा A B bar C, A B bar C. अब हम हमारा ये फाइनली रिड्यूस होके आया हुआ है, इसको हम इससे ज़्यादा सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है। समझ में आई मेरी बात आपको? फिर इसको हम अगर सॉल्व करना है तो हमें फाइनली बुलियन अलजेब्रा की सहायता से सॉल्व ही करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमारी ग्रुपिंग नहीं हो पाई। तो कुछ एक एक्सेप्शन है तो जिसको हम देख पा रहे हैं कि ये कुछ इस तरीके से सॉल्व होके आया। ये मैं आप लोगों के लिए sort of assignment point of view से छोड़ता हूँ, एक बार इसको कॉपी पेन से जरूर सॉल्व करें। फिर उसके बाद स्टूडेंट हमारा आता है four variable K map. Four variable K map में आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि आपके मतलब टू की पावर फोर मतलब सिक्सटीन, यानी ए बी मतलब यहाँ पर भी हमारे चार आ गए और सी डी यहाँ पर भी हमारे चार आ गई। और इसके बाद में जैसे हम देख पा रहे हैं ये सारे मिन टर्म को बता रहा है zero one three two four five seven six twelve thirteen fifteen fourteen eight nine eleven ten, ठीक है। या फिर हम इसको वेरिएबल के फॉर्म में लिखें तो A bar B bar C bar D bar, A bar B bar C bar D, इस तरीके से चलेगा। हर एक पॉइंट को स्टूडेंट एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है अगर आप टू वेरिएबल और थ्री वेरिएबल को समझ गए हों तो, ठीक है। सेल एडजेंसी को ज़्यादा डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। और <clears throat> इसके बाद में हम देखते हैं कि हमें किसी भी के मैप को सॉल्व करना है तो मैंने आपको बताया था कि ग्रुपिंग करनी है तो हम टॉप और बॉटम से भी कर सकते हैं। जैसे ये हमने दो का उठाया और ये हमने दो का उठाया तो ये चार का बन गया, ऐसे ये चार का एक ग्रुप बन गया, ऐसे ही इधर से ये बन गया, तो हमारे ये मिनिमम ग्रुप बन गया। हमारे कितने, एक तो ये ग्रुप, एक ही वाला ग्रुप और एक, तीन ग्रुप बन गए। <clears throat> हम चाहते तो ऐसा भी कर सकते थे, एक ये बना लिया, एक ये बना लिया, एक ये बना लिया, एक ये बना लिया और एक ये बना लिया। उससे हमारा प्रॉपर सॉल्व नहीं होगा स्टूडेंट। अगर हमें के मैप से सीधा सीधा आंसर चाहिए, जो कि ये आया हमारा रिड्यूस होके, तो C D bar plus B bar C plus B D bar. उस समय आपको देखना होगा कि ग्रुपिंग, मैं बार बार फोकस कर रहा हूँ उस पॉइंट पे, ग्रुपिंग, ग्रुपिंग से ही आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा। और उसको सॉल्व करने का तरीका यही है कि आप ग्रुपिंग प्रॉपर करें। चाहते तो आप ये आ जाता, उससे क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, लेकिन वो रिड्यूस होके फाइनली नहीं आया। आप ऐसे भी कर लीजिए, लेकिन पहली बात अगर कोई एग्जामिनर होगा तो वो देखेगा इसने बंदे ने ग्रुपिंग प्रॉपर नहीं की है, तो वो उसको वहीं कैंसिल कर देगा, या फिर आपको उसको बुलियन अलजेब्रा से सॉल्व करके फाइनल आंसर दिखाना पड़ेगा। ठीक है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी के लिए मैं यहीं पर ही रुकता हूँ। एसओपी मिनिमाइजेशन में नेक्स्ट ऑनलाइन क्लास में देखूंगा, और या फिर मैं डिस्कस कर सकता हूँ आप लोगों के रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से, because मैंने दोनों चीज़ें आपको शो मतलब कर रखी हैं part one part two lecture में। आज के लेक्चर में मुझे लगता था कि एक बार और इसको करेंगे, हाँ टाइम लगते ही मैं इसका एक बोर्ड वाला लेक्चर ज़रूर सॉल्व करूँगा। तब तक के लिए students thank you so much.